वाल्गुन अमावस्या हिंदु धर्म में बहुत अधिक महत्व रखती है और इस अमावस्या का धारमेक मानयताव के अनुसार बहुत महत्पून माना जाता है। से कारे भी हैं जो इस दिन आपको बिल्कुल भी नहीं करने चाहिए क्योंकि ऐसा करने से जीवन में दुरुभागय और सर्वनाश शुरू हो जाता है अगर आप दुरुभागय से बचना चाहते हैं तो इन चीजों को जरूर ध्यान रखें क्योंकि काफी लोग ऐसे होते हैं और फिर फस्ते हुए ही चले जाते हैं और खास दिनों पर कोई भी अगर गलत चीजों को कर लेता है तो उसके पीछे दुरुभागय को लगना ही है और जैसा कि आप जानते हैं कि दुरुभागय अगर पीछे लग जाता है तो आसानी से पीछा नहीं चुड़ता है फालग हमतट पर सनानकर भगवान का आशिरवाद प्राप्त किया जाता है जिसे सभी दुक दूर हो सकें। फालगुन अमावस्या का शुम मुरत है 22 वरवरी शाम 7 बजगर 4 मिनट से अमावस्या शुरू होगी और अगले दिन 23 वरवरी रात 9 बजगर 3 मिनट तक रहने वाली है। हिंदू कलेंडर के अनुसार फालगुन महिना साल का अंतिम महिना होता है। इस महिने में आने वाली अमावस्या फालगुन अमावस्या कहलाती है और इस अमावस्या पर श्राद पित्रों की त्रिप्ति के लिए सबसे श्रेष्ट यह अमावस्या कही जाती है। इसके बगवान शिव की विशेश किरपाइं भी प्राप्त की जा सकती हैं जिसे कारे से हर प्रकार की बाधाएं दूर हो सके और हर संकट मिठ सके इस दिन आपको सुबह किसी पवित्र नदी में सनान करके भगवान शिव की पूजा करने चाहिए और धूप दीप आदी दिखाना च करें और उनका अशिरवाद इस दिन लेना बिल्कुल भी ना भूलें क्योंकि इसी से आपके पित्र प्रसन होते हैं और आप पर विशेश किरपाइं करने लगते हैं किसी जरुतमंद या गरीव व्यक्ति की भी मदद आप कर सकते हैं क्योंकि ऐसा करने से दुर्भागे बै प्रसन हो ही जाते हैं बलकि जो आपके रुके हुए काम हैं वो भी होने लगते हैं अगर आपके जीवन में आर्थिक समस्यां चल रही हैं तो इस दिन भगवान शिव को घीर का फोग लगाएं और शिवलिंग पर जाकर कच्छे दूद का अभिशे करना बिलकुल भी ना भ आप बिलकुल भी ना करें क्योंकि ऐसा करने से दुर भागे आपका कई गुना अधिक बढ़ जाता है और आपके जीवन में संकट और कश्टों का पहाट तूट सा जाता है अमवस्या के दिन आप कुस्से पर कंट्रोल रखें और इस दिन मास, मदीरा, लहसुन और भाव शुरू होते हैं तो जीवन बिलकुल नर्क जैसा हो जाता है और जो भी अच्छे काम आपके जीवन में चल रहे होते हैं वो बिलकुल खराब होने लगते हैं तो इस हमावस्या तिती पर यह चीजों का आप बहुत खास दियान रखें और दुर भागे से बचने की को पूछना चाहते हैं तो कमेंट बोक्स में जरूर कमेंट करें जिससे हम आने वाले वीडियो आपके लिए बना सकें चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें जिससे आने वाले वीडियो आपको सबसे पहले मिला करें और आप कोई भी वीडियो मिस ना करें मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए बंबं भूले हर हर महादेव